तो रिजल्ट है कि अगर 25 से ज़्यादा नंबर मिलता है, 25 से ज़्यादा, यानी 30 के अंदर 30 मार्क्स में 25 से ज़्यादा अगर आपको अंक मिलते हैं तो आप फर्स्ट डिवीजन नहीं, डिस्टिंक्शन से पास हैं, यानी आप एक एक्टर हैं। आपको सिर्फ एडवांस नॉलेज की जरूरत है, बेसिक एक्टिंग कहीं सीखनी नहीं है। एडवांस नॉलेज का मतलब लाइटिंग का नॉलेज, कैमरे का नॉलेज, ब्लॉकिंग का नॉलेज, कहां से कहां तक जाना है, कैसे उसके क्यू एंड कमांड्स होते हैं फिल्म में, सीरियल में क्या होता है। तो इसके लिए आपको एक एडवांस कोर्स अगर करना है कर लीजिए, या किसी प्रोडक्शन हाउस से जुड़ जाएंगे तो वहां पर भी आपको समझने में दो महीने चार महीने में लग जाएगा, या किसी प्रोड्यूसर या डायरेक्टर के साथ आप कुछ दिन रहिए तो उनसे भी आप बहुत कुछ सीख सकते हैं। यानी आप एक एक्टर हैं, आपको सिर्फ एडवांस टेक्निकल नॉलेज की जरूरत है। अगर आपका 15 से ज़्यादा यानी 16 से लेकर के 24 तक नंबर है तो ये जान लीजिए कि आपके अंदर एक्टिंग का स्पार्क है, गुण है, सिर्फ आपको मांझने की जरूरत है। यानी आप अगर कहीं पर बेसिक ट्रेनिंग, एडवांस ट्रेनिंग इस तरह का कहीं भी लेते हैं, करते हैं, तो निश्चित तौर पर आप एक अच्छे एक्टर के रूप में उभर कर सामने आ सकते हैं। हाँ, अगर सिर्फ 15 नंबर है तो तटस्थ है, जैसे लिटमस टेस्ट में भी होता है कि न क्षार है, न अम्ल है, न बेस है, न एसिड है, तो ऐसी कंडीशन में है। लेकिन अगर 15 से नीचे आपके मार्क्स आते हैं तो घबराइए नहीं, अभी आप एक्टर बनने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं हैं, आपको और प्रैक्टिस करना होगा। जो प्रैक्टिस मैंने इस टेस्ट में बताया, इस तरह से दो महीने, तीन महीने, चार महीना प्रैक्टिस करिए हर तरह का, फिर लिटमस टेस्ट खुद करिए, यानी एक्टिंग का जो ये टेस्ट बताएं, ये टेस्ट तीन महीने बाद खुद को फिर दीजिए, फिर मार्किंग करिए। अगर फिर पंद्रह से ऊपर आए तब कहीं पर आकर के आप एक्टिंग का ट्रेनिंग लीजिए, सीखिए। और अगर पच्चीस से ऊपर आ जाए तो क्या कहने, फिर तो आप एक्टर हैं ऑलरेडी, आपको काम हंड्रेड परसेंट मिलेगा ही मिलेगा। और ये टेस्ट फिर मैं बता रहा हूँ, अगर आपने ईमानदारी से किया तो इसका रिजल्ट उतना ही सच्चा है जितना कि एक बड़े डायरेक्टर अगर आपने आपको बोल दिया कि भाई आप तो एक्टर हो, तो उतना ही सच्चा मान लीजिए। अगर आप खुद को चुन लिए, सेलेक्ट कर लिए कि नहीं इससे ज़्यादा का मार्क्स मेरा आ गया है, तो आपको उसी हिसाब से काम मिलेंगे, उसी हिसाब से आपको ट्रेनिंग की ज़रूरत है, उसी हिसाब से आपको इंडस्ट्री में स्वागत किया जाएगा, यानी Bollywood इंडस्ट्री हो, हॉलीवुड इंडस्ट्री हो, कहीं पर भी स्वागत किया जाएगा।
Continue to next part.
आज ही ज्वाइन कीजिए डिजी फिल्मिंग का IFTA online course. It works.